salman khan को बॉम्बे हाई कोर्ट से बड़ी राहत, पत्रकार ने लगाया था गंभीर आरोप। नमस्कार, मैं भारती कपासिया, स्वागत है आप सभी का N27 news में। बॉलीवुड स्टार सलमान खान लगातार खबरों में बने हुए हैं। हाल ही में गैंगस्टर द्वारा उन्हें जान से मारने की धमकी भी मिली थी, जिसके बाद उनकी सुरक्षा बढ़ाई गई। वहीं अब एक्टर को एक मामले में बॉम्बे हाई कोर्ट से बड़ी राहत मिली है। यह राहत उन्हें उस मामले में मिली है जिसमें पत्रकार ने उनके खिलाफ गंभीर आरोप लगाए थे। दरअसल सलमान खान के खिलाफ 2019 में पत्रकार अशोक पांडे ने मारपीट का आरोप लगाते हुए एफआईआर दर्ज करवाई थी, जिसके बाद उन्हें अंधेरी कोर्ट के आदेश अनुसार वहां हाजिरी लगानी होती थी। लेकिन अब हाई कोर्ट ने आदेश दिया है कि सलमान को अंधेरी कोर्ट में हाजिरी नहीं लगानी पड़ेगी। बॉम्बे हाई कोर्ट के आदेश के अनुसार अंधेरी कोर्ट द्वारा जारी किए गए समन को भी हाई कोर्ट ने रद्द कर दिया है। साथ ही आदेश में कहा गया है कि सलमान के खिलाफ दर्ज एफआईआर भी रद्द की जाएगी। जाहिर है कि धमकी मिलने के बाद परेशानी के दौर से गुजरने वाले सलमान के लिए यह आदेश राहत भरा है। वर्क फ्रंट की बात करें तो सलमान खान जल्द ही फिल्म किसी का भाई किसी की जान में नजर आने वाले हैं। फिल्म में उनके साथ पूजा हेगड़े, भूमिका चावला, शहनाज गिल जैसे सितारे भी नजर आएंगे। फिल्म ईद के मौके पर रिलीज के लिए तैयार है। इसके बाद सलमान अपनी most awaited film sequel Tiger 3 में कैटरीना कैफ के साथ दिखेंगे। इस फिल्म में शाहरुख खान का कैमियो भी होगा। अभी के लिए इतना ही, देखते रहिए N27 news।
आप देख रहे हैं N27 news, पकड़ हर खबर पर।